चोपड़ा जी किसने यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हारदिक स्वागत करता हूँ मेरे प्यारे बच्चों हरियाना स्टेट के फर्स्ट राउंड का रजल्ट आ चुका है मैं यहाँ पर आपको केटेगरी वाइस कटोप बताऊंगा कि कितनी कटोप रही है हरियाना स्टेट की इसमें मैं दोनु केटेगरी के कोलेजेज की कटोप बताऊंगा जिन में बॉंड है उनके भी केटेगरी वाइस कटोप बताऊंगा तो सबसे पहले बात कर लेते हम सभी colleges की जिसमें bond वाले college भी सामिल है और जिनमें bond नहीं है वो college भी सामिल है तो लास्ट कटोब रही है open category की 608 marks जिसके 17474 रेंग थे उनको अटल भिहारी वाजपई फरीदाबाद का जो नया college इस बार से शुरू हो रहा है वो मिला है EWS category में 600 marks पर सहम college मिला है BCA category में male candidate को 586 marks पर मेवाद का college मिला है और BCA category में female candidate को BPS college है सोनीपत का वो 577 marks पर मिला है BCB category को अटल भिहारी वाजपई फरीदाबाद वाला college 597 marks पर मिला है SC category को जो मेवाद का college है 507 marks पर मिला है जो SC category के female candidate को BPS सोनीपत का 502 marks पर मिला है तो ये सभी colleges की cut-off है अब इन सभी colleges की other category की एक बार में cut-off बता देता हूँ उसके बाद बिना bond वाले institute की cut-off बताऊंगा तो पहले सभी category जो other category PWD है FF है SCD category है उन सब की में आप बता देता हूँ तो बात करें open PWD की 159 marks पर फरीदाबाद वाला college मिला है BCA PWD candidate को 107 पर BCB PWD candidate को 182 पर रोतक मिला है SCD candidate को 438 marks पर मेवात वाला college मिला है अब NRI category 1 की बात करें तो रोतक का PGI मिला है 121 marks पर NRI category 2 फरीदाबाद वाला college मिला है 145 marks पर NRI category 3rd सोनिपत का college मिला है 237 पर और NRI category 3rd को male candidate को मेवात वाला college मिला है 283 पर इसके बाद में BSA ESM FF priority candidates को मेवात वाला college मिला है 576 पर BCB ESM FF category को कलपना चाउला करनाल वाला 381 पर मिला है इसके बाद आप बिना bond वाले जो दो college हैं महराजा अगरसीन undertaking है government के और दूसरा ESIC फरीदाबाद उनकी मैं आपर आपको category wise कटोब बता देता हूं कि बिना bond वाले कितने marks पर ये college मिले हैं अब open category की हम बात करते हैं तो open category ESIC फरीदाबाद 649 marks पर मिला है और महराजा अगरसेन 630 marks पर मिला है EWS ESIC 642 पर मिला है और महराजा अगरसेन 619 पर मिला है BCA में ESIC 626 marks पर मिला है और महराजा अगरसेन 589 marks पर मिला है BCB category में ESIC 640 पर मिला है BCB category में महराजा अगरसेन 604 पर मिला है SC category में ESIC 565 पर मिला है और महराजा अगरसेन 523 पर मिला है open PWD ESIC 498 और महराजा अगरसेन 183 पर मिला है EWS PWD ESIC फरीदावाद 119 और SCD ESIC फरीदावाद 534 और SCD महराजा अगरसेन 453 पर मिला है यह जो मैंने अभी बताए हैं यह सिरफ दो ही कोलेज की कटोफ है जिन में बॉंड नहीं है बिना बॉंड वाले सबी कोलेजेज की कटोफ मैं आलरी बता चुका हूँ अब बात करेंगे हम BDS कोलेज की तो BDS की Open Category की जो कटोफ रही है 563, BCA की 521, BCB की 482, EWS की 523, NRI Category 5 की 253, SC की 398 और SCD की 369 और Open PWD की 116 कटोफ रही है BDS की तो ये मैंने आपको Category-wise बॉंड वाले कोलेज की भी बता दी है और बिना बॉंड वाले कोलेज की भी बता दी है सभी MBBS कोर्स और BDS कोर्स दोनों के लिए बाकी स्टेट के जैसे जैसे रेजल्टे डिक्लेर होंगे मैं आपको Category-wise कटोफ बता दूँगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसको लाइक करें पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक करें चैनल को सब्सक्राइब आवस्य करें क्योंकि इस प्रकार के वीडियो जो बनाने में बहुत महनत लगती है बहुत समय वेस्ट होता है लेकिन हम आपके लिए लेकर आते हैं इस प्रकार की information काफी सारी महनत करने के बाद तो अगर ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक करें अगर पसंद आजाता है तो इसको सेर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिं